हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं डी आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स। तो क्या डिस्कशन किया था और मार्केट ने उस प्रीडिक्शन को रेस्पेक्ट किया या नहीं? देखो, परमेश्वर की कृपा हो और ऐसा ना हो तो प्रीडिक्शन काम ना करे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये सब कुछ परमात्मा की कृपा के ऊपर निर्भर करता है और जब हम विश्वास के साथ ट्रेडिंग करते हैं तो पैसा बनता है। जब हमारे अंदर विश्वास की कमी होती है, धैर्य की कमी होती है, तो इस मार्केट से पैसा नहीं बनता है। ये मेरा अपना चार साल का अनुभव है। चार साल में मैंने यही सीखा, यहाँ जिसके पास पेशेंस है वो इस मार्केट से पैसा कमा के चला जाता है, जिसके पास धैर्य नहीं है वो इसमें पैसा दे के चला जाता है। तो बात करते हैं कि हमने क्या कहा था और क्या मार्केट में हुआ। तो देखिए, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, हमने सीधी सी एक मार्क किया था लेवल कि सत्तर हज़ार तीन सौ बावन से ऊपर मार्केट अगर जाएगा तो वह सत्तर हज़ार तीन सौ अठहत्तर तक जाएगा। मार्केट एक ही कैंडल में पहुंच गया एंड then उसको भी क्रॉस करेगा सत्तर हज़ार तीन सौ अठहत्तर को, तो मार्केट सत्तर हज़ार चार सौ तक जाएगा, तो मार्केट सत्तर हज़ार चार सौ तक गया एंड then सत्तर हज़ार चार सौ तीस तक बहुत देर रुका, बहुत देर रुका और सत्तर हज़ार चार सौ तीस जैसे ही इसने ब्रेक किया तो हमारे नेक्स्ट टारगेट सत्तर हज़ार चार सौ सड़सठ का हमको अचीव हुआ। तो मार्केट ने बहुत अच्छा ही <clears throat> हमारे प्रेडिक्शन के अनुसार काम किया, लेकिन ये नहीं कह सकते हम कि मार्केट ने आज बहुत अच्छा मतलब रिटर्न दिया। जिसने भी आज यहाँ पर ट्रेड ली होगी तो वो मुझे तो नहीं लगता फ़ायदा में रहा होगा, उसे लॉस ही हुआ होगा पक्का। तो ऐसी माहौल में ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए, हमें ट्रेडिंग करने की आदत नहीं लगानी चाहिए। मतलब जो लत होती है ना किसी चीज़ को, जैसे कि उसका मतलब एक तरीके से एडिक्ट हो जाना, वो इस मार्केट में नहीं होना है। जिस दिन मार्केट हम मतलब एक लेवल पर काम कर रही है और मतलब एक मूवमेंट में काम कर रही है, उसी दिन हमें मार्केट में काम करना है, अदरवाइज मार्केट को वॉच करना है। जैसे मैंने किया, आज यहाँ पर करीब दो ट्रेड ली तो उसमें चार सौ पाँच सौ रुपये बना एक लॉट से, तो बस निकल गया मैं। फिर मैंने यहाँ पर ज़्यादा काम नहीं किया क्योंकि मुझे लग रहा था कि मार्केट अब भाई मैं मार्केट में यहाँ पर एंट्री करने के बाद शायद, हाँ मैंने यहाँ से एंट्री करने के बाद मैंने मार्केट में यहाँ से एग्जिट कर दिया, क्योंकि मुझे पता था कि ये फिर रिवर्सल लेगी, फिर ऊपर जाएगी, फिर ऊपर जाएगी, तो लंबा टाइम खींच लेगी।
तो यहाँ पर एक एंट्री तो शायद मतलब मेरे को याद है जैसा कि एक एंट्री यहाँ ली थी और यहाँ निकल गया था मैं। इसके बाद में यहाँ पर एक एंट्री ली थी, एंट्री लेने के बाद यहाँ आई तो मैंने सब्र किया और सब्र करने के बाद जैसे ही वो यहाँ आई तो मैं उसमें से निकल गया था। क्योंकि देखो झूठ बोलने से कोई फ़ायदा नहीं होता है कि मैं यहाँ तक टिका फिर मैं निकला, ऐसा नहीं है। जैसे ही मुझे यहाँ से रिजेक्शन दिया इसने तो, तो मैं इसी कैंडल पर यहाँ से निकल गया। तो कुल मिला के मैं प्रॉफिट में ही रहा इस मार्केट में भी। तो इस मार्केट में भी अगर प्रॉफिट में आप रहे हो तो कमेंट करिए, नहीं रहे हो तो भी कमेंट करिए, क्योंकि इस मार्केट में प्रॉफिट में रहना दैट मीन्स आप लोग ट्रेडर बन चुके हो, आपने पहला कदम ट्रेडिंग का पार कर दिया है। <clears throat> ऐसी मार्केट में ज़्यादातर लॉस ही होता है। अब बात करते हैं कल की, कल कैसे काम करेगी मार्केट। तो भाई कल भी मार्केट रुलाने वाली है, जैसे आज रुलाया है लोगों को, तो मार्केट यहाँ पर कल भी रुलाने वाली है। अब मार्केट रुलाएगी कैसे, क्योंकि इस पर यहाँ पर जो पीसीआर का डाटा है वो इतना मिक्स है कि मतलब उसमें कुछ मालूम ही नहीं हो रहा है, बहुत ही पास पास लेवल हैं, तो उसको प्ले करना बहुत ही कठिन है। जैसे कि अगर ब्रेकआउट मिलता है तो 470 का ब्रेकआउट मिलेगा तब जाके मार्केट 516 तक जाएगी, और 516 तक जाने के बाद फिर वो 564 तक जाएगी, फिर वो 585 तक जाएगी, फिर उसके बाद में अगर 600 का लेवल टूटेगा तो फिर वो 634 तक, फिर 600 के बहुत पास पास ही लेवल है। तो ऐसी मार्केट में मैं काम करना पसंद नहीं करूँगा। हाँ, मुझे अगर पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ से रिजेक्शन मिलता है कल, मतलब 2 बजे के बाद, तो मैं एक बार को यहाँ पर ट्रेडिंग करने की कोशिश करूँगा, वो भी नेक्स्ट एक्सपायरी में, क्योंकि कल एक्सपायरी हमारी, तो मैं पाँच सौ, पाँच सौ चौंसठ या पाँच सौ पचासी से अगर मुझे रिजेक्शन मिलता है या फिर 516 से ही रिजेक्शन मिलता है, तो एक बार मैं यहाँ पर पुट में काम करने की कोशिश करूँगा, लेकिन कॉल तो मैं नहीं लूँगा, क्योंकि यहाँ पर जो ग्रीन कैंडल है वो बनती हैं 3 और रेड बन जाती है 1, तो बराबर है। तो एक में काम करो, तीन में, तीन के लिए काम क्यों कर रहे हो, उसमें अपना खून क्यों जला रहे हो। तो यहाँ पर क्या है कि आप लोगों को अपना खून नहीं जलाना है, टाइम ख़राब नहीं करना है, दिमाग ख़राब नहीं करना है, पैसा कमाना है। मार्केट पैसा नहीं दे रही है तो निकल जाना है, सीधी सी बात है। तो अगर हम नीचे की बात करें तो देखो नीचे के लिए 70,400 का लेवल अहम है। अगर वो टूटता है 70,400 तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि मार्केट में फिर सत्रह हज़ार साढ़े तीन सौ तक मार्केट जा सकती है, लेकिन उसके बाद फिर रिवर्स में मार्केट आएगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर मुझे 515 पे मिलेगा रिजेक्शन तो मैं वहाँ से प्ले करूँगा, तो फिर वो मुझे वहाँ पर 400 तक मिल सकता है मुझे रिजेक्शन, मतलब जो है उसका जो डाउन है, जो डाउन साइड मार्केट फिर मुझे 400 तक मिल सकती है, तो मैं वहाँ पर 100 पॉइंट यहाँ से निकाल सकता हूँ।
तो बात करते हैं निफ्टी बैंक की, तो देखिए निफ्टी बैंक का लेवल स्पष्ट है। अगर मार्केट चालीस हज़ार छः सौ से ऊपर जाती है तो, और इसको एक मान लीजिए आप सपोर्ट के रूप में इसको बार बार बनाती है और सपोर्ट लेके फिर वहाँ से बैक करती है, तो मार्केट कल यहाँ इकतालीस हज़ार तक भी जा सकती है, इसमें कोई दोराय नहीं है। बशर्ते मार्केट ऊपर खुलती है, जैसे चालीस हज़ार सात सौ पर खुलती है और सात सौ से रिजेक्शन लेके वो छः सौ तक आती है, छः सौ से फिर वो सात सौ को क्रॉस करती है, तो मार्केट इकतालीस हज़ार तक जा सकती है। और अगर उसने 600 का लेवल तोड़ा तो फिर पाँच सौ तक ही फिर भी आपको दे पाएगी, फिर पाँच सौ से फिर वो ऊपर की साइड में मार्केट जाने की कोशिश करेगी, फिर रिवर्स देगी आपको। तो यहाँ पर देखिए सिंपल भाषा में मैं आपको ये चीज़ सारी बताता हूँ, वो टेक्निकल लैंग्वेज मैं नहीं यूज़ करता यहाँ, जिससे कि जो सिंपल अभी नया बंदा है जिसने मार्केट को स्टार्ट किया है तो वो उसको नहीं समझ पाएगा अगर मैं टेक्निकल लैंग्वेज का यूज़ करूँगा तो। अभी आप लोग देख रहे हैं, मैं वही बात कर रहा था कि देखो अभी यहाँ पर ये शूटिंग स्टार बना है, हैं? आप इसे हैंगिंग मैन भी कह सकते हो। लेकिन अभी इस कंडीशन में क्या है कि यहाँ पर जिस व्यक्ति ने लिया होगा, क्या जिस व्यक्ति ने यहाँ पर अगर पुट सोच के लिया होगा कि भाई अब तो मैं पुट में मुझे पैसा कमा सकता हूँ, तो यहाँ तक उसने उसको लटकाया और फिर फटका दिया। तो इस मार्केट में, इस माहौल में यहाँ पर पैसा कमाया नहीं जाता, बस केवल गंवाया ही जाता है। तो इस तरह की, की मार्केट में हमें काम नहीं करना चाहिए। मेरा तो यही सिंपल सा व्यू है और रही आपकी मर्जी। वैसे मैं कल यहाँ से ट्रेड जो ट्रेडिंग है वो अवॉइड ही करूँगा और मेरे को एक आधी चांस मिलेगा अगर पुट का तो मैं वो प्ले करने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं, मैंने आपको आगाह किया, इसके लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।